नमस्ते दोस्तों, वेट फॉर यूर पेट सिरीज में मैं डॉक्टर प्रशान पंचलोथिया, आज आपसे फिर से एक बार बहुत सारे लोगों द्वारा पुछे गए प्रशन का जवाब देने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, प्रशन ये है कि चार से छे हफ़ते के को क्या खाना पीना दिया जाए और किस तरह से उनके देखभल की जाए, किस तरह से देखरिक पी जाए, सामान्य तोर पे छे हफ़ते के बाद से लेके आठ हफ़ते तक में वीनिंग एज होती है, यानि मा अपने बच्चों को दूद पिलाती है, लेकिन बेच देने के हो, उसके कारण अगर चार से छे वीक के बीच में भी अगर मा का दूद नहीं मिल रहा, उस किसे में क्या किया जाए, क्या दिया जाए, तो उसके लिए सबसे फॉर्स्ट, फॉर्मोस्ट एंड इंपॉर्टेंट हो जाता है, कि उसको कौन सा दूद दे सकते हैं, तो एक तरह से भी दूद बना सकते हैं, या फिर आप बाहर से लैक्टोज या लैक्टोजिन करके जो दूद आता है, वो भी ले आ सकते हैं, गरम पानी में लैक्टोजिन या लैक्टोज को मिला दिया जा सकता है, और अगर आप अपने घर में ही दूद बनाना चाहें, तो एक कप गाय के दूद में दो अंडों की जर्दी एक चम्मच तेल और एक एक ड्रॉप मल्टि विटामिन और कैलिशम सिरप उसको डालके आप दूद बना सकते हैं जिसका तापमान तक्रीबन 37 डिगरी सेंटिग्रेड या 98 से 100 डिगरी फेरेनिट होना चाहिए ये दूद आप उसको चार से पांच बार दिन में दे सकते हैं अगर वो जितना जादा पी सके और चाहे तो उतना दे सकते हैं अलावा इसके अगर वो दूद कम दिया जाए तो कोई दिक्कत नहीं है साथ में सेरेलेक शुरू कर सकते हैं अगर अपी का सेरेलेक मिल रहा है तो भी ठीक है अगर नहीं मिल रहा है तो यूमन सेरेलेक भी दिया जा सकता है उसमें जादा फर्क नहीं होता और जितना फर्क होता है उससे कोई नुकसान नहीं होता कई लोग ये गलत फेहमी देते हैं कि उसके अंदर शुगर होती है लेकिन शुगर सिर्फ कार्बो हाइडरेट बढ़ाती है जिससे कोई नुकसान नहीं होता जब ज़ादा उमर हो जाती है तब हम खाने पीने में शुगर का उस्तेमाल नहीं करते हैं लेकिन इतनी छोटी सी एज में तो ग्रोथ के लिए कार्बो हाइडरेट की बार बार ज़रुरत पड़ती है सेरेलेक आप चार बार दिन में दे सकते हैं जो साइज है उसके हिसाब से छोटी ब्रीड से लेके बड़ी ब्रीड और बढ़ती उमर होने के कारण जैसे जैसे वो बढ़ता जाएगा तो उसका सेरेलेक का कंजम्शन भी आपको बढ़ाते जाना है दो चम्मच, तीन चम्मच या चार चम्मच जो सेरलेक के अंदर स्कूप आते हैं उन में से ये आप दिन में चार बार दे सकते हैं गरम करके ठंदे की हुए पानी में गुन-गुना सा पानी जो अपने 37 degree centigrade अपने शरीर के तापमा जितना होता है उतने पे आप सेरलेक तयार क को देंगे अगर आपको कोई और खाना देना है तो भी ताजा ही खाना देना है और मॉइस्ट करके दाना है कभी भी सूखा खाना डॉप को दिया जाना नहीं चाहिए मॉइस्ट करने के बाद जड़ा सा गीला करने के बाद जो भी खाना देते हैं आप वो अगर 15 से 20 मिनट में खा लेता है तो ठीक वरना 20 मिनट के बाद 25 मिनट के बाद उसको डिसकार्ट कर दीजिए बाद में वापिस खाने के लिए मत रखिए क्योंकि वो organisms, germs या fungus जमा करेगा अलावा इसके आपको multi vitamin syrup देना है जो आधी से एक चमच उसकी size और उसकी breed के हिसाब से दिया जाना चाहिए उसी तरह से आधी से एक चमच calcium syrup दिन में दो बार दिया जाना चाहिए अगर बहुत छोटा बच्चा है तो दिन में एक बार आधी चमच दे सकते हैं एक किलो पे दो ग्राम प्रोटीन हर रोज dog की requirement पपी की requirement रहती है उसके लिए आप उसके वजन के हिसाब से protein requirement दिन की निश्चित करके आधे से लेके एक अंडे तक दिन में boiled egg दे सकते हैं अगर बहुत चोटा बच्चा हुआ तो one fourth boiled egg देंगे नहीं तो फिर उसको half boiled egg अगर ज़रत पड़ी तो half boiled egg दो बार दे सकते हैं अच्छा कई लोगों के प्रश्ण होते हैं कि इतना बड़ा जब बच्चा हो जाता है तब उसको fruits या vegetables फल या सबजियां दी जा सकती हैं चिलका निकाल के बीच का भाग देना है लेकिन फलों में अंगूर कभी भी नहीं देता उसके अलवा चॉकलेट कभी भी नहीं देता उसके सिवाए कि जितने भी season के हिसाब से fruit होंगे या season के हिसाब से सबजियां होंगी वो आप काटके बहुत ही महीन काटके दे सकते हैं बड़े बड़े टुकडे नहीं देने हैं बड़े टुकडे ना देने का कारण है कि डॉक जो होता है उसके नीचे के जड़े साइड में नहीं चलते हैं सिर्फ उपर नीचे चलते हैं जिसके कारण उसको चवाने में उतनी सहूलियत नहीं होती जितनी आदमियों को होती है या घास खाने वाले पशेयों को होती है आप जाधा से जाधा फल या सबजीयां उसका जो कुल को खुराक होता है उसके one for इसको बैड़े और भी या चिकन का पानी है वो दे सकते हैं और ठोड़ सौनकरी हैं जैसे जैसे उम्ड बढ़ेगी जेंट तब आप उसको बड़े टुक्रे भी मीट के या चिकन के दे सकते हैं अभी सिर्फ बॉइ एक दिया जा सकता है नॉन वेज़ में अगर वेजिटेरियन फूड आपको देना है और अगर वो ले सकता है तो आप उबले हुए चावल और दही और साथ में जो दल्या आता है वो भी दे सकते हैं उबाल के अंदर नमक नहीं डालना चीनी नहीं डालना तेल या घी नहीं डालना है इसके अलावा भी आपको कोई अगर प्रश्न है तो आप मेरे को फोन करके पूछ सकती हैं मेरा फोन नंबर है 799-077-4805 मैं फिर से रिपीट कर देता हूं 799-077-4805 थैंक यू बेरे माच नमस्कार